स्वागत है आपका हमारे चैनल पर Neelam's little cookbook. ये देखिए कितनी बढ़िया चाट बनी हुई है आलू की, बहुत बढ़िया। इसको बनाने के लिए हमने छः से सात लाल आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इन्हें हमने बॉईल कर लिया है। आलूओं को ठंडा होने के बाद इन्हें हम दोनों हाथों की सहायता से आलू को दबा देंगे ताकि एक टिक्की का आकार ले ले। इस तरह से हम इन्हें पतला कर लेंगे ताकि ये सिकने में अंदर से कोई दिक्कत ना हो, बिल्कुल करारी करारी सिक जाए। सभी आलूओं को हम इसी तरह से हाथ से दबाकर पतला कर लेंगे। और ये देखिए सभी आलू हमारे दब करके बिल्कुल एक टिक्की के आकार के हो गए हैं। ये देखिए टिक्कियों की तरह इन्हें भी हम शैलो फ्राई करेंगे, लेकिन इन पे ज़्यादा करारापन और क्रिस्पीपन हो इसलिए हम एक कॉर्नफ्लोर की स्लरी बनाकर इसमें ऊपर से कोट करेंगे। तो हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है और आधा कप पानी डालकर एक पतली सी स्लरी बनाई। बहुत पतली भी नहीं है, बहुत गाढ़ी भी नहीं है। तो इस तरह की हम स्लरी बना लेंगे और इसमें डिप करके सभी आलूओं की टिक्की को हम डाल देंगे। इस तरह से हम डिप करेंगे और सभी को डाल देंगे। इससे हमारा टिक्कियों का करारापन बहुत अच्छा होगा, क्रिस्पी टिक्की बनेगी एकदम। सभी टिक्कियों को हम इसी तरह से इसमें डिप करके डाल देंगे। दो चम्मच तेल ऊपर से और डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह दोनों तरफ से करारी हो जाए। बहुत कम मेहनत लगती है इस तरह की टिक्की बनाने के लिए और स्वादिष्ट भी बहुत होती है और बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। आप लाल आलू की जगह सफ़ेद आलू से भी ये टिक्कियाँ बना सकते हैं, ऐसा नहीं है कि लाल ही आलू से बनेंगे। तो आप कोई भी तरह के आलू ले लीजिए, उनसे भी बना सकते हैं आप। इस तरह से हम इन्हें चारों तरफ से सेक लेंगे। मीडियम गैस पर हम इन्हें थोड़ी देर यूं ही सिकने देंगे ताकि नीचे की परत अच्छी तरह से लाल हो जाए और करारी हो जाए। अब थोड़ा सा इन्हें पलट कर देख लेते हैं। ये देखिए थोड़ी थोड़ी ये सिक चुकी है नीचे। तो सभी टिक्कियों को हम पलट लेंगे ताकि दूसरी तरफ भी अच्छी तरह से ये सिक जाए।
इन टिक्कियों को सेकने के लिए ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत थोड़ी सी तेल में ही ये बढ़िया करारी कुरकुरी टिक्कियाँ तैयार हो जाती हैं। अब गैस को हम सिम कर देंगे क्योंकि कुछ टिक्कियाँ हमारी सिक चुकी हैं थोड़ी तो इसलिए अब धीमी धीमी आंच पर ये सिकेंगी तो ज़्यादा कुरकुरी होंगी। तो इसलिए गैस को सिम कर देंगे और धीमे धीमे आंच पर इन्हें सिकने देंगे। बार बार पलट कर सभी तरफ हम इन्हें अच्छी तरह से सेक लेंगे। आप डीप फ्राई करना चाहें तो टिक्कियों को आप डीप फ्राई भी करके बना सकते हैं और इस तरह से आप बनाना चाहें तो आप इस तरह से भी बना लें, जैसी आपकी इच्छा हो उस तरह से आप बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब टिक्कियाँ बिल्कुल लाल लाल सिक रही हैं, थोड़ा सा इन्हें और हम सेक लेंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से कुरकुरी हो जाए। उन टिक्कियों से ज़्यादा कुरकुरी ये टिक्कियाँ बनती हैं। आप उन टिक्कियों को खाते रहते हैं पहले, तो अब इन टिक्कियों को बनाइएगा, बहुत अच्छी हो जाती है। ये देखिए कितनी बढ़िया करारी एकदम सिक के तैयार है। है देख रहे हैं आप कितनी बढ़िया सिकी है। तो इस तरह की टिक्कियाँ बहुत बढ़िया बनती हैं। सभी आलू के जो हमने टिक्कियाँ बनाई थी वो बिल्कुल सिक कर तैयार हो गई हैं, एकदम करारी हो गई हैं और कई बार लौट पलट करके हमने इन्हें बिल्कुल करारा करारा सेक लिया है। और अब हम इन्हें एक प्लेट में लगाएंगे। इसके लिए एक मल्टीपर्पज़ मसाला तैयार किया है जिसमें सभी तरह के मसालों को मैंने इकट्ठा डालकर भूनकर पीसकर रख दिया है। कोई भी मसाला अलग से मुझे नहीं डालना है। तो सभी प्लेट पर हमने लगा दी है टिक्कियाँ। सबसे पहले धनिया की चटपटी चटनी डालेंगे, फिर हम मीठी चटनी डाल देंगे। अब इसका स्वाद बढ़ाने के लिए हम खस्ता करारी बढ़िया सी पापड़ी डाल देंगे इसके ऊपर। जितनी चाहे उतनी पापड़ी डाल दीजिए, बहुत अच्छी लगती है इस पर पापड़ी। और फिर दही की एक लेयर लगाते हैं, अच्छे से दही की लेयर लगा देंगे। फिर थोड़ा सा सफ़ेद नमक और थोड़ा सा काला नमक, तो एक चम्मच मल्टीपर्पज़ मसाला डाल देंगे। थोड़े से अदरक के लच्छे डाल देंगे, थोड़ा सा प्याज डाल देंगे जो हमारी चाट की दोगुनी स्वाद कर देगा, और थोड़े से हरे मिर्चें और फिर थोड़ी सी हरी धनिया की चटनी और फिर थोड़ी सी लाल वाली मीठी चटनी और थोड़ा सा और दही।
और फिर ये हमारे थोड़े से चुकंदर के लच्छे। ये चीज़ें ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो हरे धनिए से गार्निश कर दीजिए और बहुत ही बढ़िया चाट बनकर रेडी है। लास्ट में थोड़ा सा काला नमक और डाल देंगे ताकि स्वाद अच्छा आए। इस तरह से आप भी घर पर बनाइए और सभी को खिलाइए, बहुत पसंद आएगी चाट। और हमारी रेसिपीज़ आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे और हमारी वीडियो शुरू से आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।